Hello everyone, welcome back to the channel. और आज है 15 दिसंबर 2023 और हम 13, 14 और 15 तारीख के The Hindu के इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स देखने वाले हैं। तो इस चैनल में, इस वीडियो में आगे बढ़ें, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और do like and share with your friends. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला न्यूज़ है, Lok Sabha passes bills for women quota in Jammu Kashmir and Puducherry. तो कुछ समय पहले स्पेशल सेशन बुलाया गया था पार्लियामेंट का, जहाँ पे वुमेन कोटा बिल पास किया गया था, जिसमें ये बात की गई थी कि 33% रिजर्वेशन लोकसभा और स्टेट असेंबली में वुमेन को दिया जाएगा। अब यही same reservation criteria union territory with legislature जो जम्मू एंड कश्मीर और पुडुचेरी में है, वहाँ पे एक्सटेंड किया गया है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे दो चीज़ जानना है, एक ये 33% reservation for women in Lok Sabha and state assemblies, और दूसरा ये अब स्टेट्स प्लस यूटी दोनों में लागू होगा, दोनों में इम्प्लीमेंट किया जाएगा। Okay, so hope you get this article. आगे बढ़ते हैं। चेन्नई में फ्लड्स आए। अब उस फ्लड्स के लिए इंडिया का पहला चेन्नई बेसिन प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, जो कि first urban flood mitigation project है। ठीक है, चेन्नई फ्लड मिटिगेशन प्लान। अब वहाँ पे नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड और मिटिगेशन फंड से कुछ पैसे दिए जाएंगे by centre to mitigate the flood management. Okay, तो ये आपको समझ में आया होगा कि ये डिजास्टर मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चीफ इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमिश्नर्स को अपॉइंट करने के लिए जो क्राइटेरिया था पहले, वो कोई एक फिक्स्ड क्राइटेरिया नहीं था। कुछ समय पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई थी जिसमें chief justice of India, prime minister, leader of opposition और एक कैबिनेट मिनिस्टर, चार लोग होंगे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का सिलेक्शन करेंगे। लेकिन गवर्नमेंट एक बिल लेके आई है जिसमें से उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को इस कमेटी से बाहर निकाल दिया है। अब वो एक सिलेक्शन कमेटी के थ्रू होगा जो प्राइम मिनिस्टर उसके चेयरमैन होंगे, leader of opposition of Lok Sabha और single leader of single largest party और union cabinet minister nominated by PM. तो वो एक बिल आया है। ठीक है, अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसके बारे में आपको लक्ष्मीकांत से पता होना चाहिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में आर्टिकल 324 में दिया हुआ है। तो आर्टिकल 324 आज आज ही जाके रिवाइज करेंगे from your Laxmikanth. Okay, hope you get this article. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्रिमिनल बिल, जो तीन क्रिमिनल बिल थे जैसे कि आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट, इन तीनों एक्ट को ज-, इनका रीड्राफ्ट किया गया है। तो जैसे कि न्याय संहिता बिल है, भारतीय न्याय कोष बिल है, और ऐसे एक और बिल है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, भारतीय न्याय संहिता बिल, ठीक है। तो उसमें कुछ कुछ नया, अ, <clears throat> चीज़ें ऐड की गई हैं। बिल में मेंटल इलनेस को अनसाउंड माइंड से रिप्लेस किया गया है और पहली बार चाइल्ड को डिफाइन किया है। कोई भी पर्सन जो 18 से कम का उम्र का है वो चाइल्ड कहलाएगा। Bill for the first time defines cruelty against women. Women के खिलाफ क्रुएलिटी क्या होती है, इसको फर्स्ट टाइम भी डिफाइन किया गया है। तो ये कुछ कुछ अपडेट्स हैं जो आपको इस आर्टिकल से पता चलेंगे। Hope you get this article. आगे बढ़ते हैं। एक रिपोर्ट आई है जिसका ये मानना है कि 74% Indians could not afford healthy diet. एक होता है दो वक्त का खाना और एक होता है दो वक्त का पौष्टिक खाना, ठीक है। वो पौष्टिक खाना जिसमें प्रोटीन्स, मिनरल्स, विटामिन्स सब कुछ अवेलेबल हो। इसके लिए मिल्क, स्प्राउट्स, पल्सेस ये सब भी इंक्लूड होना चाहिए। तो इस रिपोर्ट में ये पाया गया है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई है जिसमें ये बताया गया कि rising food crisis if not matched by rising income would lead to more people being unable to afford healthy diet, और ये बढ़ भी सकता है। स्टंटिंग, वेस्टिंग और अनीमिया, ये तीन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम हैं जो आजकल इंडिया फेस कर रहा है। इसमें ये बताया गया है कि 31% of child children in India under age of 5 showed stunted growth, यानी जिस एज में है उस एज में उनकी उतनी हाइट जितनी होनी चाहिए, एवरेज हाइट उतनी नहीं है, वो उससे छोटे हैं। वेस्टिंग जिस एज में जितनी वेट होनी चाहिए किसी एक बच्चे की वो उतनी नहीं है, उससे कम है। और अनीमिया एक आयरन डेफिशिएंट बीमारी है जो कि 53% वुमेन में देखा गया है, यानी हर एक दूसरी महिला अनीमिया से ग्रसित है। तो ये बहुत ही अलार्मिंग रिपोर्ट है क्योंकि 53% is not a joke. तो स्टंटिंग, वेस्टिंग और अनीमिया ये तीन सबसे बड़े हेल्थ हैजार्ड हैं अभी इंडियंस के लिए because of lack of nutritional diet. ठीक है, हमने सबको 80 करोड़ लोगों को फूड सिक्योरिटी तो प्रोवाइड कर दिया, गेहूँ चावल तो दे दिया, लेकिन जो न्यूट्रिशन वाले फूड हैं जैसे कि पल्सेस हो गए, फ्रूट हो गए, मिल्क हो गए, ये सब हम प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे हैं। इस वजह से हमारे इंडियंस में स्टंटिंग, अनीमिया और वेस्टिंग की प्रॉब्लम देखी जा रही है। होप आपको ये आर्टिकल समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं।
ग्लोबल एआई समिट, अब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एआई समिट को होस्ट करना है, उन्होंने इसको किक ऑफ किया है, ठीक है। कहाँ किया है? भारत मंडपम न्यू दिल्ली में। अब इसमें से एआई के डेवलपमेंट, सेफ्टी और चैलेंजेस क्या हैं उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। और ये global partnership on artificial intelligence summit हो रहा है, जिसको जीपे बोलते हैं, ठीक है। और 2024 में इंडिया इसका चेयरमैन है, इंडिया इज अ चेयरमैन। तो एआई से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, क्या इनको कैसे टैकल करना चाहिए, डीप फेक का इशू है, ये सबको कैसे टैकल करना है, क्या पॉलिसी बनाना है इंडिया लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे, ताकि ये जो एआई का न्यू बूम आया है इसको सही से इफेक्टिवली यूज़ कर सकें, इफेक्टिव यूज़ और प्रिवेंट मिसयूज़, इसके मिसयूज़ को भी प्रिवेंट किया जा सके। तो होप आपको ये आर्टिकल समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। पहला एडिटोरियल है इंडियन मानसून के बारे में। इंडियन मानसून एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है, इसमें बहुत सारे पैटर्न्स देखे गए हैं। पहला ऑनसेट ऑफ मानसून क्या है होता है, विड्रॉल क्या होता है, एक्टिव और ब्रेक पीरियड्स क्या होते हैं, लो प्रेशर सिस्टम्स क्या होते हैं। तो आपको इन सब के बारे में इंडियन ज्योग्राफी से बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। एल नीनो और ला नीना का क्या इफेक्ट होता है इंडियन मानसून पे, और जो ये न्यू मानसून में जो ब्रेक्स आ जा रहे हैं, एक्सटेंड हो जा रहा है मानसून एक एक दो दो महीने तक, उसके क्या कारण है। तो ये आपको इंडियन ज्योग्राफी से बहुत अच्छे से डीप में पढ़ना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये हमेशा ही ज्योग्राफी में एक या दो क्वेश्चन इस क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड आता ही है। तो ये एडिटोरियल काफ़ी अच्छा था, एडिटोरियल पढ़ना चाहिए। होप आपको ये आर्टिकल भी समझ में आया होगा। अब यहाँ पे है सिकल सेल और थैलेसेमिया के बारे में। ये दोनों बीमारी है जिसमें क्या होता है, ये मान लीजिए आपकी नॉर्मल रेड ब्लड सेल्स है, ठीक है, normal healthy red blood cells. Sickle cell में वो रेड ब्लड सेल्स की शेप ऐसी हो जाती है सिकल सेल में, और थैलेसेमिया में कुछ ऐसी हो जाती है फ्लैट। तो ये जो दो बीमारी है ये बहुत इनहेरिटेड बीमारी है, इनहेरिटेड बीमारी होती है, जेनेटिक बीमारी होती है। तो इसको क्योर करने के लिए जीन थेरेपी लाई गई है दो, एक है उसका नाम है केस गैवी और दूसरी है इसका नाम है लाइफ जेनिया, ठीक है, केस गैवी और life Genia. CRISPR Cas nine, CRISPR Cas nine जो टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है, जीन एडिटिंग टूल इसको बोलते हैं, वो यूज़ होगी इसको क्योर करने के लिए। तो आपको जानना क्या क्या है इस आर्टिकल से, सिकल सेल एनीमिया के बारे में जानना है, थैलेसेमिया के बारे में जानना है और ये जीन एडिटिंग टूल के बारे में जानना है, केस गैवी और लाइजेमिया जो कि क्रिस्पर कैस नाइन टूल को यूज़ करके ट्रीट करता है। तो इसके बारे में मैंने एक Twitter आर्टिकल भी लिख दिया है, Twitter आर्टिकल इसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में, तो आपको ये सारा चीज़ एक ही जगह मिल जाएगा। होप यू लाइक दिस। आगे बढ़ते हैं। ये एक आर्टिकल आपको खुद से पढ़ना था, पेटेंट एक्सक्लूजन्स के बारे में है। जो पेटेंट होता है, पेटेंट मिलता है किसी भी टेक्नोलॉजी के लिए, उसके बारे में है। तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल था, खुद से पढ़ने के लिए, खुद से पढ़िएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, 14 दिसंबर के न्यूज़पेपर में। तो पहला आर्टिकल है, India votes in the favour of immediate ceasefire in Gaza by Israel. ठीक है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन टेबल किया गया कि जल्दी से जल्दी अब सीज फायर होना चाहिए। 153 कंट्रीज़ ने इसके फेवर में वोट किया, कुछ 10 कंट्रीज़ ने इसके अगेंस्ट में वोट किया, इंक्लूडिंग यूएस एंड इसराइल, दोनों ने इसके अगेंस्ट में किया। और कुछ 23 कंट्रीज़ हैं जिन्होंने एब्सटेन किया, ना उन्होंने फेवर में वोट किया ना ये किया। तो यहाँ से इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में चेंज क्या आ रहा है वो डिफाइन करता है। आज इस पर एक एडिटोरियल भी अच्छा मिला था, उसको देखेंगे कि कैसे इंडिया की फॉरेन पॉलिसी, जिन्होंने पहले एब्सटेंशन किया था कुछ समय पहले, लेकिन India has always believed in upholding the human rights everywhere. तो आज इंडिया ने सीज फायर के लिए अपना फेवर में वोट किया है। Hope you get this article. आगे बढ़ते हैं। लोकसभा और, सॉरी पार्लियामेंट में सिक्योरिटी ब्रीच का मामला आया है। विजिटर गैलरी से कुछ दो लोगों ने कैनिस्टर फेंके जिसमें से स्मोक्स निकल रहा था। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन ये आते हैं कि पार्लियामेंट की सिक्योरिटी लैप्स हुई कैसे, ठीक है। तो इसके बाद क्या कदम उठाए गए वो कल के न्यूज़पेपर, 15 तारीख के न्यूज़पेपर में आएगा, जो कि हम यहाँ देख लेंगे। ये इवेंट था, इवेंट के बाद का क्या रिजल्ट आया वो हम कल देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कॉप 28 में एक दुबई कंसेंसस पे हाँ भरी गई है, इसमें ये बताया गया है कि creating a path to net zero greenhouse gas emissions by 2050 is humanity's best shot at keeping global temperature from 1.5 degree Celsius. यानी 1800 से अब तक देखें तो हमारा टेम्परेचर 1.1 डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है। इसको 1.5 डिग्री सेल्सियस तक हमको कंट्रोल करना है, जिसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, 2019 के लेवल से 43% फॉसिल फ्यूल का एमिशंस घटाना पड़ेगा। लेकिन अभी हम जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं ये बिल्कुल भी संभव नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो फॉसिल फ्यूल्स का अपना प्रोडक्शन इंक्रीज़ कर रही हैं। तो होप दुबई कंसेंसस में कॉम्प्रोमाइज़ लिया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि ट्रांजिशनिंग अवे किया जाएगा, ट्रांजिशन किया जाएगा फॉसिल फ्यूल से हम ग्रीन रिन्यूएबल की तरफ जाएंगे। लेकिन कैसे करेंगे, कितना करेंगे, क्या पैसा लगाएंगे, अभी उसके बारे में बहुत ज़्यादा बातें नहीं हुई है। कुछ भी नया आर्टिकल आता है तो मैं डिस्कस करूंगा। आगे बढ़ते हैं।
अब ये बताया गया है कि road fatalities rise in India despite global drop. पूरी दुनिया में रोड से रिलेटेड एक्सीडेंट कम हुए हैं, लेकिन इंडिया में ये बढ़ रहे हैं। देखिए 2010 में ये one lakh thirty four thousand थे, आज one lakh fifty three thousand है। तो ये फेटेलिटीज़ इंडिया में राइज ही कर रही हैं, ठीक है। व्हीकल का भी ग्रोथ हुआ है, लेकिन इंडिया ही, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जितनी रफ ड्राइविंग इंडिया में होती है, मुझे नहीं लगता कि पूरे दुनिया में और कहीं होती होगी। हमारे यहाँ ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करते ही नहीं है। So apart from road, quality of roads, हमारे यहाँ जो रैश ड्राइविंग का कल्चर है वो बहुत ज़्यादा इसका मेन इशू है, ठीक है। तो आपको ये डेटा याद रखना है कि जब भी आप रोड सेफ्टी या इंफ्रास्ट्रक्चर सेफ्टी के बारे में लिखेंगे तो आप ये लिखेंगे कि 1.5 लाख डेथ एवरी ईयर इंडिया में हो रही है because of road, road related accidents. Okay, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जैसे कि कल मैंने बताया था जी पी ए आई करके, जी पे बोलते हैं इसको, एक global partnership alliance on artificial intelligence, ये एक चल रहा है जिसमें न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया गया है, ठीक है। अब जी पे है क्या? जी पे एक ग्रुपिंग है नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका और यूरोप और ईस्ट एशिया के कुछ देश का, जिनका काम क्या है, trustworthy development, deployment and use of AI. तो ये है मेन इसका मकसद, ठीक है। और India is hosting the summit and will chair GPI grouping for 2024। तो इंडिया 2024 में इसको चेयर करेगा। इसके बाद जो भी पॉसिबल सॉल्यूशंस आएंगे, जो भी आउटकम्स आएंगे, ये मैं बाद में डिस्कस करूंगा जब भी कोई न्यूज़पेपर में आर्टिकल आएगा। तो अभी आपको केवल ये इवेंट के बारे में जानना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये बहुत अच्छा आर्टिकल है। इसमें कार्बन कैप्चर और स्टोरेज और कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बात किया गया है। तो कार्बन कैप्चर और स्टोरेज का मतलब क्या होता है? वो टेक्नोलॉजी जो सी ओ टू को कैप्चर कर देती है अपने सोर्स से ही, एटमॉस्फेयर में जाने ही नहीं देती, वहीं पे जहाँ पे निकल रहा है, फैक्ट्री से निकल रहा है, वहीं पे पकड़ लो, ठीक है। दूसरा, वो जा चुका है, अब वहाँ से कैसे इसको हम सिंक में डाला जाए। अब वो सी डी आर यानी कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल टेक्नोलॉजीज, ये बहुत अच्छा आर्टिकल था। इसके बारे में ये बताया गया है कि कैसे कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी, जैसे डायरेक्ट एयर कैप्चर, हवा में ही कैप्चर कर लें वहाँ पे, फिर एनहेंस्ड रॉक वेदरिंग, ये दो कर सकते हैं, अफॉरेस्टेशन करते हैं, रिफॉरेस्ट कर सकते हैं, और सी सी एस तो ये है कि हम कैप्चर करके इसको स्टोर कर लें कहीं पे। तो ये दो टेक्नोलॉजीज़ के बारे में आपको जानना है। इन्वायरमेंट का है, टर्म्स इन न्यूज़ में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रीलिम्स में भी आ सकता है, मेंस में भी आ सकता है कि हम ये जो सी ओ टू इंक्रीज़ कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं सी ओ टू का एमिशन, इसको हम कैसे कम कर सकते हैं। तो होप ये आपको आर्टिकल समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। एडिटोरियल है Gaza a new pointer to India change world view. जैसा कि मैंने पहले ही बताया फर्स्ट आर्टिकल में कि इंडिया ने वोट किया है in favour of cease fire. ऐसा पहले नहीं था, कुछ समय पहले तक इंडिया कुछ समय पहले तक इंडिया एब्सटेन कर रहा था, ठीक है, लेकिन अब उसका स्टांस चेंज हो गया है। तो शशि थरूर ने एक आर्टिकल लिखा जिसमें ये बताया गया कि इंडिया की कैसे नॉन अलाइनमेंट जो पावर है, नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी है कि इक्विडिस्टेंट रहेंगे हम सारे सुपर पावर से, और जहाँ पे एक ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे हम अपने फॉरेन पॉलिसी को डिफाइन करेंगे। तो ये उसी के बारे में है, ठीक है। तो ये अच्छा आर्टिकल था, पढ़ना चाहिए था। ये सेल्फ एनालिसिस के लिए आर्टिकल था, आर्टिकल 370 जो जजमेंट आया उसके बारे में आर्टिकल था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 15 दिसंबर का न्यूज़पेपर देखते हैं। तो ये पहला था, जैसे कि सिक्योरिटी ब्रीच हुआ था अपने इंडियन पार्लियामेंट ने में, तो पाँच चेंजेस हुए हैं। पहला ये हुआ कि जो जिन्होंने ये एक्ट किया है उनके खिलाफ यूएपीए के तहत केस रजिस्टर हुआ है as a terror as a terrorist. तो ये आपको ये सोचना है कि क्या ये उनको टेररिस्ट बोलना अच्छी बात है कि नहीं, ठीक है। अब क्या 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 लिया गया है steps. Extra layers of security deploy किया गया है, विजिटर एंट्री को ख़त्म कर दिया गया है, एक एंट्री एग्जिट गेट सिर्फ एम पीज़ के लिए रिजर्व किया गया कि एम पीज़ ही बस वहाँ से आएँगे और जाएंगे, एम्प्लॉयज़, मीडियाज़, इन सब के लिए एक दूसरा गेट किया गया। और सिक्योरिटी, जो सिक्योरिटी पर्सनल लगे हुए थे पार्लियामेंट की सिक्योरिटी के लिए उनको सस्पेंड कर दिया गया है। तो ये पांच स्टेप्स लिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे शाही ईदगाह मॉस्क है, ये कृष्ण जन्मस्थान भूमि मथुरा के जस्ट बगल में है। तो यहाँ पे एक लॉसूट फाइल हुआ है इलाहाबाद हाई कोर्ट में, जिसके सर्वे कराने की मांग की जा रही है कि ये यहाँ पे भी मंदिर था और इसको तोड़ के औरंगजेब ने 1670 में जन्मभूमि यहाँ पे एक मस्जिद बनवाई। तो चलिए आगे देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। अभी आपको बस केवल इवेंट के बारे में जानने की ज़रूरत थी। आगे बढ़ते हैं। Kejriwal LG flag of fleet of 500 e buses. अब ये बहुत इम्पॉर्टेंट पब्लिक ट्रांसपोर्ट और ग्रीन मोबिलिटी के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। आप इस एग्जाम्पल को लिख लेंगे कैसे Delhi is trying to get ten thousand buses ताकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट इंक्रीज हो, लोग लोकल व्हीकल्स अपने पर्सनल व्हीकल्स को कम करें और पॉल्यूशन कम हो, कंजेशन कम हो, ठीक है। तो इन जिनमें से ये टारगेट है कि 2025 तक 8000 बसेस इलेक्ट्रिक हो जाएंगी और 500 ई बसेस आज इनॉग्रेट की गई हैं। इससे टोटल दिल्ली में 1300 ई बसेस हो गए हैं, जो कि पूरे इंडिया में किसी भी सिटी में सबसे ज़्यादा है। तो ये एक अच्छा स्टेप है। और यहाँ पे आपको जानना है फेम टू स्कीम के बारे में, कैसे ये रिन्यूएबल ट्रांसपोर्ट को सपोर्ट कर रहा है। तो फेम टू के बारे में आपको जानना है, ये जानना है कि किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है। चलिए मैं बता देता हूँ, मिनिस्ट्री हैवी इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री के अंदर ये आता है फेम टू स्कीम, ठीक है। तो आपको ये आर्टिकल भी समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है उस, और रशिया अब ऐसा लग रहा है कि ये वॉर जीत सकता है क्योंकि यूक्रेन को वेस्टर्न जो सपोर्ट है वो कम होता जा रहा है। तो अब यहाँ पे प्लेसेस इन न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने कल जो प्लेसेस इन न्यूज़ वाला वीडियो डाला था उसमें ब्लैक सी के बारे में बताया था, तो यही है ब्लैक सी। अब ब्लैक सी से कनेक्टेड जो जो इंपॉर्टेंट शहर है, जैसे ओडेसा हो गया, ठीक है, खेरसान हो गया, ये वाला क्रीमिया वाला एरिया हो गया, क्रीमिया में ये सेवेस्ता पूल हो गया, मेलिटो पूल हो गया, मारियो पूल हो गया, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia nuclear power plant. तो ये सब जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस ऑफ न्यूज़ है ये आपको याद होना चाहिए। जैसे कि 2023 में एक बेसिक सवाल आ गया था, यूक्रेन को बॉर्डरिंग कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, तो ये आप कमेंट में ज़रूर लिख के बताइए यूक्रेन की कौन कौन सी बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं। आगे बढ़ते हैं। ई सिगरेट्स, ई सिगरेट्स बच्चों में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर रहा है, तो और ये एक एडिक्टिव भी है और इसमें निकोटीन की जो लत होती है वो लग जाती है बच्चों में, और इससे कैंसर जैसे हार्मफुल इफेक्ट्स भी हैं। और मेन दिक्कत ये है कि ई सिगरेट्स के खिलाफ कोई भी कानून नहीं है बहुत सारे देशों में, तो चिल्ड्रन इसके सबसे बड़े रिस्क विक्टिम हैं और इसके जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं कैंसर भी कॉज करते हैं और सीरियस हार्ट और लंग डिसऑर्डर्स भी कॉज करते हैं। तो इसको रेगुलेट करने की अर्जेंट नीड है, ये बात बोली गई है डब्ल्यू एच ओ द्वारा। आगे बढ़ते हैं। Impeachment process of president, Joe Biden के खिलाफ एक इम्पीचमेंट प्रोसेस लाया जा रहा है यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस में। कांग्रेस वहाँ की पार्लियामेंट है, ठीक है। अब आपको पढ़ना क्या है, आज ही जाके लक्ष्मीकांत खोलिए या कि इंटरनेट से यूएस और इंडिया में जो प्रेसिडेंट है इनको इम्पीचमेंट करने का प्रोसेस क्या है। ये मेंस का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आ चुका है कि compare and contrast the impeachment process of presidents of United States और इंडिया, उनके बीच में पावर्स क्या है, वो भी आपको आज ही जाके पढ़ना है from Laxmikanth. Okay, hope you get this article. आपको रिवीजन में मिल गया। पहला एक इलेक्शन कमीशन के बारे में पढ़ना है, दूसरा प्रेसिडेंट्स के बारे में पढ़ना है from of US and India. Okay, so आगे बढ़ते हैं। ये कॉप ट्वेंटी एट के बारे में है कि focus on fossil fuels and all, one point five degree target है, कैसे अचीव करेंगे, क्या क्या कितना कितना करना पड़ेगा, ये सब इसमें दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। क्या इंडिया का जो स्टेप्स लिया जा रहा है वो इनफ है कि नहीं है, ये उसके बारे में आर्टिकल है, काफ़ी पर्सपेक्टिव टाइप का आर्टिकल है जिसमें से दो author in a conversational tone में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भी आप पढ़िएगा, अच्छे आर्टिकल्स हैं। कॉप ट्वेंटी एट के बारे में अभी हमारे पास काफ़ी जानकारी हो गई है। तो ये था आज का न्यूज़पेपर, तेरह चौदह और पंद्रह को हमने एक साथ कवर किया है। तो thank you so much for watching, और इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.